So hello friends.
ऊपर से क्रंची क्रंची और अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट सी ये पूड़ियाँ बनी हैं और ये खाने में बहुत मज़े की लग रही थी। तो चलिए इनको बनाने का तरीका देख लेते हैं और इनमें क्या-क्या चीज़ें लगेंगी। तो यहाँ पर हम एक गड्डी पालक को अच्छे से धुल करके बारीक कट कर लिए हैं। फिर एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें दो बड़े साइज़ के आलू कट करेंगे फ्रेंड। यहाँ पर हम दो कटोरी मक्के के आटे से हम ये पूड़ियाँ बना रहे हैं, तो आप उसके हिसाब से अपनी चीज़ें कम ज़्यादा कर लीजिएगा। फिर दो बारीक कट कर लिए थे आलू, तो उसमें हम डाले हैं हरी मिर्च, जो आप तीखे के हिसाब से रखिएगा, अपने तीखे के हिसाब से। और एक टुकड़ा हम यहाँ पर लिए हैं अदरक का, और यहाँ पर हम छः से सात कली लहसुन के लिए हैं फ्रेंड। लहसुन अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। और फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद हम एक बड़े साइज़ का बर्तन लेंगे, जिसमें गैस पर गरम, उसमें हम पानी डालेंगे। एक कप पानी, मतलब कि हम दो, दो कप आटा ले रहे हैं तो एक कप ही यहाँ पर हमें पानी डालना है। रेशियो का ख्याल रखिएगा फ्रेंड, नहीं तो आपका आटा बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, क्योंकि मक्के का आटा ज़्यादा पानी ऑब्जर्व नहीं करता है। फिर उसके बाद इसी पानी में हम डाल रहे हैं नमक, हल्दी, जीरा, खड़ा जीरा और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। ये मेरा घर का कूटा हुआ चिली फ्लेक्स है फ्रेंड। आप यहाँ पर अगर तीखा अगर आपके पास नहीं होगा तो तीखा वाला जो लाल मिर्च का पाउडर है वो ऐड कर लीजिएगा। फिर उसके बाद इसमें जो हम अभी आलूओं का पेस्ट बना करके रखे थे ना, जब ये हमारा उबाल आने लगेगा तो आलूओं का पेस्ट डाल करके अच्छे से मिक्स करिएगा और एक उबाल आने तक का हमें वेट करना है। जब इसमें अच्छे से एक उबाल आ जाएगा और ये हमारा जो पेस्ट है ना, ये बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा, इतना आप हमें इसे मतलब उबाल लीजिएगा। उसके बाद हम इसमें आटा ऐड करेंगे। एक कप आटा, मतलब जब हम ये बड़ी मेरी दाल की कलछी है तो इस, इसमें एक कप आटा मेरा आ गया है, तो एक कप आटा मतलब हम ले लिए हैं। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गर्म पानी में फ्रेंड मक्के के आटे को मिक्स करने से हमारे, अगर आप रोटी बना रहे हो, पूरियाँ बना रहे हो, तो बहुत ज़्यादा नरम और सॉफ्ट सी बनती हैं और वो टूटती बिखरती भी नहीं हैं। तो ये छोटा सा टिप्स था आप लोगों के लिए। फिर जब ये पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, फिर हम इसमें सबसे लास्ट में हम पालक ऐड करेंगे। फ्रेंड हम चाहते तो पालक को जब पानी उबाल रहे थे उसी समय भी डाल सकते थे, बट नहीं, यहाँ पर हमें पालक को लास्ट में ही ऐड करना है। इससे जो है इनका कलर बरकरार रहता है और क्रंचनेस जो है कि पूरियों की बनी रहती है।
और फिर उसके बाद हम इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे फ्रेंड। ज़्यादा देर के लिए नहीं छोड़ना है, नहीं तो आपका जो पालक है वो बिल्कुल गल सा जाएगा, हमें गलाना नहीं है, क्योंकि अभी हम गूँथेंगे भी तो पालक बिल्कुल नरम पड़ जाते हैं। और फिर उसके बाद पाँच मिनट बाद आप इसे एक दूसरे बर्तन में ले लीजिएगा, जिसमें कि आप अपना रोटी पूरी बनाते हैं तसले में। और फिर उसके बाद हम तो इसी कढ़ाई में हम अभी धुल करके इसी में पूरी बनाएँगे। तो इस आटे में हमें ऐड करना है फ्रेंड, एक चम्मच हम देसी घी लिए हैं। अगर आप रिफाइंड ले रहे हैं तो दो चम्मच लीजिएगा। उसके बाद इसमें थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके हम डाले हैं। अजवाइन डालने से पूड़ियों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड। अजवाइन को मसल करके डालिएगा और खूब ढेर सारा इसमें हम डाले हैं धनिया की पत्ती, बस। और हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है फ्रेंड। और थोड़ा सा घी हम थोड़ा सा और ऐड किए हैं क्योंकि मुझे कम लग रहा था। और ये आटे को आप गूँथ लीजिएगा। तो फ्रेंड आप जो है ना कि जब आटे को गूँथेंगे तो बिल्कुल हमें गीला आटा नहीं करना है, आप थोड़ा थोड़ा मक्के का आटा डाल करके इसे थोड़ा टाइट डो बनाइएगा। और फ्रेंड इसमें जितना भी मतलब कि जैसे आप अपनी रोटी और पूड़ी का आटा रखते हैं ना, हमें उसी कंसिस्टेंसी में इसका भी आटा हमें गूँथना है। तो अगर जितना भी आपको बाद में मक्के का आटा लगेगा आप डालते जाइएगा और इसे गूँथ लीजिएगा, टाइट गूँथिएगा फ्रेंड। और हाथ में थोड़ा सा हम देखिए ऑयल लगाए हैं और उसके बाद लोइयों को लेकर के इस तरह से चकला बना लीजिएगा। तो फ्रेंड आप देख रहे होंगे मेरे मतलब मेरा डो कैसा है कि मेरे हाथ में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो हमें इसी तरह का डो बनाना है और फिर उसके बाद आप अपनी लोइयाँ तोड़ लीजिएगा फ्रेंड। और हमें जो है कि ये पूड़ियाँ बिल्कुल पतली पतली नहीं बनानी है, हमें थोड़ी मोटी बनानी है, जैसे कि हम कचौरी बनाते हैं। पतली पतली अगर आप बेल लेंगे ना तो फिर ये पूरियाँ फटने लगती हैं। और फिर हम क्या करेंगे कि एक पॉलीथीन लेंगे और उस पॉलीथीन पे अच्छे से घी लगा लीजिएगा। और जैसे कि आप पापड़ बनाते हैं ना, उसी तरह से हमें ये पूरियाँ बनानी है। फ्रेंड ये बेलने को भी आप बेल सकते हैं, बट इसमें जब बेलेंगे तो फिर परथन लगाएँगे तो बहुत ज़्यादा परथन लग जाएगा आपका। तो परथन ज़्यादा लगाने से हमारा घी ख़राब हो जाता है जिसमें हम फ्राई करते हैं। और अगर घी बहुत ज़्यादा लगाएँगे ना तो इसमें जो है कि ये बेलन में चिपकने लगेगा। तो सबसे अच्छा तरीका यही है इन पूरियों को बनाने का कि आप एक पॉलीथीन लीजिए, उस पर ऑयल लगाइए और उस मतलब अपने हाथों की सहायता से दबा दबा करके इन्हें बड़ा कर लीजिए।
तो कचौरियाँ जितनी साइज़ की होती हैं हम उसी साइज़ की बना रहे हैं फ्रेंड। और देखिए कितने अच्छे से मेरी कचौरियाँ जा कर के ये तेल में फूल गई हैं। तो बस इसी तरह से आप धीरे धीरे करके अपनी कचौड़ियों को बनाते जाइएगा। और जब एक कचौरी फ्रेंड आपकी फूल जाएगी ना तो दूसरी जब डालिएगा तो थोड़ा दूरी बना करके रखिएगा, क्योंकि वो आलू होता है ना, कच्चा आलू होता है तो इसकी वजह से चिपकता बहुत तेज़ी से है ये। तो इसलिए हमें थोड़ा मतलब इस तरह से ही किनारे किनारे करके चिपकने नहीं देना है बिल्कुल भी हमें अपनी पूड़ियों को, नहीं तो पूरियाँ फट जाएंगी और कोई बात नहीं है, फट जाएंगी तो उसमें उसके अंदर ऑयल जाएगा। इसलिए इसे आप हाई टू मीडियम मतलब फ्लेम पर आप इसे फ्राई करिएगा। तो फ्रेंड इस तरह से धीरे धीरे करके आप अपनी सारी ही पूरियों को बना लीजिएगा। ये पूरी फ्रेंड एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ये सीजनल पूरी है। इस टाइम में मक्के का आटा खूब अच्छे से मिल रहा है और पालक भी एकदम अच्छे मीठे मीठे से अच्छे अच्छे से मतलब जो गर्मियों में पालक आते हैं उनका टेस्ट भी अलग होता है और इनका टेस्ट अलग होता है जो विंटर में आते हैं। तो मेरी सारी ही पूड़ियाँ फ्रेंड बन गई थी। आप देख सकते हैं कि मेरी पूड़ियाँ कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही हैं देखने में। मैं तोड़ करके भी दिखा देती हूँ फ्रेंड, ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। तो आप इसे एज ए स्नैक्स भी आप इसे बना सकते हैं। तो हम यहाँ पर पूरियों को।
सो hello friends, तो फ्रेंड्स बहुत टेस्टी ये मक्के के आटे की पूड़ियाँ बनी हैं, ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट और नरम, और हम लोग इसे इंजॉय करेंगे ये टमाटर की खट्टी मीठी चटनी के साथ। तो इसकी रेसिपी, टमाटर की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। और फ्रेंड अगर आप लोगों को आज का मेरा ये वाला video पसंद आता है, ये वाली रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।